नमस्कार सीटी पोस्ट लाइट देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ निहां भारती नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादब लगातार बेरोजगारी के मुद्दे पर सरकार को घिरते आये हैं आज उन्होंने प्रेस कॉंफरेंस कर एक बड़ा ऐलान किया है जी हाँ तेजस्वी यादब ने कहा है कि सत्ता में आने के बाद वो 10 लाख नौक्रिया देंगे तो बड़ा ऐलान तेदसमी यादव नहीं किया है, कहीं नगहीं सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है आपको बता दे कि इस ऐलान के दोरान और क्या कुछ कहा है तेदसमी यादव ने तेदसमी ने अपनी नौकरी देने की योजना का खुलासा करते हूए बताया कि एक लाख 25,000 डॉक्टों की जरूरत है उसी अनुपात में सपोर्ट स्टाफ की जरूरत है पोलिस विभाग में उन्होंने बताया कि 50,000 पोलिस कर्मियों की पद रिक्त है उन्होंने पताया कि एक लाग की अवादी में महाद 77 पुलिस है उन्होंने कहा कि बिहार पुलिस का टोटल स्ट्रेंथ एक लाग 26 हजार है हर चार घंटे पर बलातकार होता है, हर पांच घंटे पर हत्या होती है उन्होंने कहा कि पुलिस विभाग में पौने दो लाग पदों पर बहाली की जरूरत है सिक्छा विभाग में स्कूल अस्थर पर धाई लाग से अधिक पद रिखता है जबकि कॉलेज यूनिवर्सिटी लेबल पर 50,000 सिक्छों की आवे सकता है डबल इंजन की सरकार को पिछले 15 सालों में नोक्रियों का स्रिजन करना चाहिए था लेकि नहीं किया प्यस्भी ने कहा कि कैबिनेट की पहली बैठक से ही इन 10 लाग पदों को भरने की कवायत शुरू कर दी जाएगी मैं आपको बता दूँ इसके बाद मैं कुछ हांकरें भी आप लोगों के सांदे रखेंगे सबाल होगा कि भई आप रोजगार कैसे दिएगा मैं विहार के नौजवाणों युवाओं से ये कहना चाहता हूं कि राज्च जन्ता लग को मौका मिलेगा जब सरकार बनेगी तो पहला कैबिनेट मिटिंग जो होगा पहले दस्थत से लगभद 10 लाग नौक्रिया नुकाली जाएगी और ये वादा नहीं है मजबूत इरादा है हम लोग जूट नहीं बोल रहे हैं जूट बोलने वालों को लोगों ने देखा है क्या ना है कुल दिर पहले तेजस्थी आदम ने बेरोजगारी पोर्टल करके एक शुरुवात की थी जिस पे 9 लाख रोगों ने रेजिस्टेशन कराया और जिसमें कुल 22,99,950 लोगों ने रेजिस्टर्ड किया तेजस्थी के पोर्टल पे बेरोजगारी की समस्या है तो इस दोराँ तेजस्थी आदम ने आज एक बड़ा एलान कर दिया है तेजस्थी आदम ने रोजगार देनी की बात कहीं अगर वो सप्ता में आते हैं तो 10 लाख रोजगार देंगे तो बड़ा एलान तेजस्थी आदम की तरफ से ऐसी तमाम ख़बरों के लिए आप सेटी पोस्ट लाइक को देखते रहे हमारे चानल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूले तब तक ले धन्यवाद